अब हम chloramphenicol को डिस्कस करेंगे, उसका जानेंगे कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है, उसका फार्माकोकाइनेटिक्स क्या होता है, adverse effect क्या है, ड्रग इंटरेक्शन क्या है। अगर मान लीजिए chloramphenicol को अदर ड्रग के साथ अगर देंगे तो उसका क्या साइड इफेक्ट है, बॉडी के साथ क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। Chloramphenicol, chloramphenicol का हम सबसे पहले अगर स्ट्रक्चर देखें तो स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं कि इसका जो है एक बेंजीन रिंग है, उसके साथ ओ टू एन है, उसके बाद उसके पास फिर हमारे पास ये साइड चेन है। ये हमारा पूरा chloramphenicol का स्ट्रक्चर है। अब हम इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotics है, आइसोलेटेड फ्रॉम स्ट्रेप्टोमाइसिन वेनेजुएला। इससे हम क्या करते हैं कि जो हमारा chloramphenicol है इससे हम आइसोलेट करते हैं। इसमें क्या है कि नाइट्रो, नाइट्रो ग्रुप कंटेंट है। नाइट्रो ग्रुप कहाँ है? यहाँ पे मैंने आपको बताया कि अगर आप इस वाले सिर्फ यहाँ तक का स्ट्रक्चर अगर देखें तो ये क्या है, नाइट्रोबेंजीन है। अगर रफ में इसका देख लें कि जैसे कि अगर रफ ने ये दिया है, अगर मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ हमारे पास, तो ये क्या है, हमारा नाइट्रोबेंजीन है। तो इसमें यही लिख रहा है कि इसमें जो है नाइट्रोबेंजीन इसमें कंटेंट होता है एज ए नाइट्रोबेंजीन के मोइटी के रूप में chloramphenicol में। आपको ये जानना ज़रूरी होगा कि जो हमारी जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है हमारे बॉडी में किस तरह से हमारे प्रोटीन सिंथेसिस होते हैं आरएनए में। ये हम आप आरएनए का अगर रफली ये देखें कि ये हमारा अगर आरएनए के ये देखें तो हमारे आरएनए कितने तरह के होते हैं, चार तरह के होते हैं, जिसमें से है हमारा टीआरएनए, टीआरएनए जिसको हम कहते हैं ट्रांसफर आरएनए। फिर हमारा आता है एमआरएनए, एमआरएनए ये हमारा क्या करता है कि मैसेंजर, ये हमारे जो जेनेटिक्स कोड को है टीआरएनए के साथ बाइंड करके ये हमारा प्रोटीन सिंथेसिस करता है। राइबोसोम, राइबोसोम में जो है हमारे बॉडी में इसमें दो यूनिट्स होते हैं। फर्स्ट है हमारा थर्टी एंड फिफ्टी एस, ये दोनों यूनिट हमारे बॉडी में ज़रूरी है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। ठीक है, आप में ये देख सकते हैं कि ये हमारा फिफ्टी एस है और ये हमारा थर्टी एस है। इन दोनों को जो थर्टी एस है ये एम आर एन ए के टेम्पलेट में प्रेजेंट होता है और ये फिफ्टी एस के साथ में अगर मान लीजिए ये राइबोसोम का दो यूनिट्स है, ये अगर दो यूनिट्स का कोडोन M R N A codon अगर सही करेगा तभी दोनों मिलके प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। लेकिन क्लोरोफिनॉल क्या करता है कि जो ये कोड करता है ना फिफ्टी एस का, फिफ्टी एस का कोड जो है इसमें ट्रांस, ट्रांसलेशन जो साइट्स है इसी को ये म्यूटेशन that mean change या तो फिर इनहिबिट कर देता है, जिसके कारण जो बैक्टीरियल सेल्स है उसमें प्रोटीन नहीं बन पाती है। जिसमें प्रोटीन अगर नहीं बन पाएगी तो बैक्टीरिया कैसे लिविंग होगा सर, लिविंग नहीं रहेगा वो, कुछ देर के बाद फिर वो इनहिबिशन या तो फिर किल हो जाता है। एक्शन जो कि ये है कि सबसे पहले क्या करता है कि ये जो है inhibit the bacterial protein protein synthesis, protein का जो है बैक्टीरियल सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस रोक देता है बैक्टीरियल का। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो मैकेनिज्म एक्शन है उसका उसी तरह काम कर देता है। ये फिफ्टी एस के साथ सब यूनिट के साथ, ये फिफ्टी एस सब यूनिट जो है राइबोसोमल का राइबोसोमल का सब यूनिट है जो कि ब्लॉक ब्लॉकेट कर देता है इलोंगेशन को, जिसके कारण जो है जिसके कारण प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होती है। फर्दर वो जो है ग्रोथ नहीं कर पाती है जो हमारे बैक्टीरियल सेल्स हैं। इसमें अगर देखें हम तो ये क्या करता है कि bacterial cidal so the strains micro organism even the at lower, इसका कंसंट्रेशन अगर देखें तो अगर जिस तरह से हम कंसंट्रेशन देंगे उसी तरह से इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगा। क्लोरोफिनोकोल का फार्माकोकाइनेटिक्स, फार्माकोकाइनेटिक्स that mean कि जब हम ड्रग लेते हैं हमारे बॉडी में किस तरह से इंटरेक्शन करता है उसके बारे में अब हम जानेंगे। तो ये क्या करता है, एडमिनिस्ट्रेशन अगर करते हैं तो ये क्रिस्टल फॉर्म में, क्रिस्टल फॉर्म में हम इसका लेते हैं, हमारे बॉडी में देते हैं। अगर पेरेंटल की बात करें तो क्लोरोफिनॉल को, क्लोरोफिनॉल सोडियम सक्सीनेट को हम पेरेंटल, पेरेंटल that mean कि I V and I M, intramuscular and intravenous में हम देते हैं, जो कि in the form of chloramphenicol, phenicol sodium succinate. अब ओरली जो देते हैं ये हम देते हैं क्लोरोफिनोकॉल पल्मेटेट, ये हम देते हैं ओरली। और जो ओरल एंड कॉम्प्लिकेट एब्जॉर्प्शन होता है, ओरल में अगर दें तो ओरल में रैपिड एंड कंप्लीट एब्जॉर्प्शन, अगर कंप्लीट एब्जॉर्प्शन तो बायोअवेलेबिलिटी जो है अच्छा देगा। अगर नेक्स्ट देखें तो वाइडली इसका अगर हम फार्माकोकाइनेटिक्स तो वाइडली जो डिस्ट्रीब्यूशन है हमारे बॉडी सर्कुलेशन में, बॉडी हमारे बॉडी में जो ब्लड स्ट्रीम है उसमें बॉडी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है बहुत ही अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन करता है ये। नेक्स्ट इसका नेक्स्ट पॉइंट और भी देखें इसका कि बॉडी ऑफ मैकेनिज्म, तो ये जो मेटाबॉलिज्म होता है तो ग्लूकोनाइल के रूप में ये transfer, glucuronyl and transfer and aryl amide, इसके रूप में ये जो है मेटाबॉलिज्म होता है। ये प्रोटीन बाइंडिंग की बात करें तो ये 60 यानी 30 से लेकर 60% तक प्रोटीन बाइंडिंग होता है। किसी भी ड्रग का अगर पीपीआई है, प्रोटीन बाइंडिंग अगर अच्छा है तो उसका ड्रग, कोई भी ड्रग अगर देंगे तो उसका जो मैकेनिज्म एक्शन ज़्यादा होगा। ये सिगरेट इन ब्रेस्ट होता है और 70 से 90% जो होता है excrete in inactive form through the kidney. Inactive form में ये आउट हो जाता है किडनी के द्वारा, किडनी के द्वारा जाता है हमारे बॉडी के आउट ऑफ थ्रू किसमें, यूरिनेशन में होगा, यूरिन के फॉर्म में जो है ये बाहर हो जाएगा हमारे बॉडी के बॉडी सिस्टम से। क्लोरोफिनॉल का अगर adverse effect देखें तो इसमें adverse effect बहुत ही ज़्यादा खतरनाक आप कह सकते हैं कि जो बोन मैरो है ना, हमारे बोन मैरो में जाके ये डिस्टर्बेंस कर देता है हमारे बोन मैरो को। बोन मैरो अगर हमारा डिस्टर्बेंस होगा तो हमारे ब्लड फॉर्मेशन में दिक्कत होगा। तो आपको ये पता होगा कि हमारे जो ब्लड फॉर्मेशन होता है वो हमारे बोन मैरो से होता है। इसमें कौन-कौन से हो जाते हैं, इरिवर्सिबल बोन डिपोजिशन, डिपोजिशन मतलब कि जो डिपोजिशन हो जाता है कि बोन मैरो में डिपोजिशन हो जाता है वो रिवर्सिबल नहीं होता, तो वो दिक्कत कर देता है हमारे बॉडी में।
और फिर इसमें क्लोरोफिनॉल जो है inhibit protein synthesis in mitochondria of human cell. Human cell में भी ये इनहिबिट कर देता है प्रोटीन सिंथेसिस में। अगर मान लीजिए होस्ट बॉडी है, होस्ट बॉडी में दे रहे हैं तो ये क्लोरोफेन यूज़ करने के लिए सही नहीं है, आप कह सकते हैं, क्योंकि जो सिर्फ ये बैक्टीरियल को नहीं बल्कि ह्यूमन बॉडी जो है उसको भी ये इफेक्ट पहुंचाएगी। इफेक्ट अगर ह्यूमन बॉडी को पहुंचाएगी तो ये हमारे ह्यूमन बॉडी के लिए सही नहीं है, ये ड्रग हम ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन इसमें यह है कि dose dependent toxicity of bone marrow, that mean कि जितना हम देंगे, जितना हम ड्रग देंगे उसी के हिसाब से टॉक्सिसिटी बढ़ेगा। ऐसा नहीं कि हम थोड़ा सा दे दें तो वो हमारा ज़्यादा टॉक्सिसिटी, ऐसा नहीं करेगा। जितना हम डोज देंगे, ज़्यादा डोज देंगे तो टॉक्सिसिटी भी ज़्यादा होगा हमारे बोन मैरो में। इसका जो है adverse effect इसमें बहुत ही ज़्यादा, अगर जो इन्फेंट, इन्फेंट मतलब जो बच्चे हैं उसमें इसमें टॉक्सिसिटी बहुत ही ज़्यादा है। जैसे कि टॉक्सिसिटी उसमें क्या हो जाता है कि इन्फेंट में ग्रे बेबी सिंड्रोम्स आ जाते हैं। In case of neonatal specially premature infant, अगर प्रीमैच्योर इन्फेंट को देंगे तो उसमें क्या हो जाता है कि जो ग्रे डिजीज, डिजीज सिंड्रोम है उसमें हो जाता है। अदर adverse effect देखें इसका तो क्या होता है कि जो हमारे जीआई ट्रैक है उसमें रिएक्शन कर जाता है, नोजिया, वॉमिटिंग एंड डायरिया, ये है उनका साइड इफेक्ट या तो फिर adverse effect of chloramphenicol. Drug interaction, drug interaction that mean कि उसके साथ अगर कोई दूसरा ड्रग दे तो क्या इंटरेक्शन करेगा उसी के बारे में अब हम जानते हैं। तो पैरासीटामोल को अगर हम क्लोरोफिनॉल के साथ दे दे तो इसका जो बायोएबिलिटी है वो क्या कर जाता है कि इंक्रीज कर जाता है, बायोएबिलिटी इंक्रीज कर जाता है। क्लोरोफिनोकोल जो है इंजाइम इनहिबिटर के तरह ये काम करता है। है clinical use, clinical use that mean कि जो हम यूज़ करते हैं इसके किस किस में, मेनिंजाइटिस में करते हैं, टाइफाइड फीवर में करते हैं इसका हम यूज़, इसका यूज़ हम रिकेट डिजीज़ में भी करते हैं। Topically use for eye and ear infection, topically, topically जो है हम यूज़ करते हैं इसका हम आई एंड ईयर इन्फेक्शन में। इस वीडियो का जो समरी है that mean कि कौन-कौन से चीज़ों को पढ़ा इस समरी के बारे में, अब हम समरी में देखते हैं। तो क्लोरोफिनॉल को जो हम ऑब्टेन करते हैं, आइसोलेट करते हैं, ये स्ट्रेप्टोमाइसिन वेनेजुएला, इससे हम इसका ऑब्टेन करते हैं। इसमें जो है नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट होता है एज ए नाइट्रोबेंजीन मोइटी के रूप में।
इसमें देखें तो इसका जो ब्लॉकेज कर देता है इलोंगेशन, इसमें जो फिफ्टी एस, फिफ्टी एस के साथ सब यूनिट के साथ ब्लॉक, अ, बाइंड करके इसमें ब्लॉक इलोंगेशन कर देता है and inhibition form initiation of complexation by the polypeptide transferase. Use for the treatment of bacterial जैसे कि फ्रेंजिलिस, मेनिंजाइटिस एंड टाइफाइड फीवर में हम इसका यूज करते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें जो है severe associate with the severe adverse effect, जो सबसे ज़्यादा इसमें adverse effect है तो उसमें है बेबी में, जो बच्चे में grey baby syndrome and bone depression, ये, ये सारे जो हैं इनका साइड इफेक्ट है। इस, इस वीडियो में हमने इस वीडियो इस सबको डिस्कस किया। Thank you.